Hello my dear students, welcome to you all in Concept Box, clear your concept with Neha ma'am. और आज के इस रिवीजन सेशन में जिसमें कि हम NCERT कवर कर रहे हैं, इसमें हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर 4 animal kingdom, जिसका वेटेज है तीन से चार क्वेश्चन, तीन से चार क्वेश्चन। और अब चूँकि डिलीट हो गए हैं बहुत सारे चैप्टर, तो इसका वेटेज ज़्यादा भी हो सकता है, पाँच क्वेश्चन आराम से इससे बन सकते हैं। और इस चैप्टर को पढ़ने का क्या तरीका है और इस चैप्टर से किस तरह के क्वेश्चन बनते हैं, ये सब भी मैं साथ-साथ बताती जाऊंगी। तो हम स्टार्ट करते हैं fast track revision without any delay. So animal kingdom, animal kingdom पढ़ना इसलिए ज़रूरी है बच्चे क्योंकि ये आपको ना इवोल्यूशन बताता है, ये आपको ये बताता है कि दुनिया ऐसे अचानक से नहीं बनी। पहले सेलुलर लेवल आए, फिर टिश्यू लेवल आए, फिर ऑर्गन लेवल ऑर्गेनिज्म आए, फिर उसके बाद ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑर्गेनिज्म आए, इस तरह से चीज़ें बनी। और यही चैप्टर आपको ये भी बताता है कि पहले अंडा आया ना कि मुर्गी आई, ठीक है। तो basis of classification, animal kingdom में सबसे पहला टॉपिक है आपका बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन। क्या है जो क्लासिफिकेशन हुई है, जो फाइलम बने हुए हैं, उनका क्लासिफिकेशन का बेसिस क्या है, क्या है आधार, किस आधार पे हमने उनको बांटा हुआ है, ठीक है। तो फाइलम जितने भी बने हैं वो किस आधार पे बटे हैं, arrangement of cell, body symmetry, number, nature of coelom, ठीक है, डाइजेस्टिव, सर्कुलेटरी, रिप्रोडक्टिव सिस्टम, इनका क्या है। ओके, तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में सबसे पहले हम देखेंगे, सबसे पहला हम बेसिस पढ़ते हैं, that is level of organisation. इसका मतलब ये है कि जो ऑर्गेनिज्म है वो सेल से बना हुआ है, सिर्फ टिश्यू से बना हुआ है, या ऑर्गन से बना है, या ऑर्गन सिस्टम से बना है। तो हमको पता है कि जो सबसे पहले आएगा, जो सबसे पहले ऑर्गेनिज्म आया हुआ होगा वो कैसा होगा, सेलुलर लेवल का होगा। उसके बाद जो आया होगा वो टिश्यू लेवल का होगा, उसके बाद वाला ऑर्गन लेवल। जैसे मोबाइल, मोबाइल कैसे बढ़ते जाता है ना, पहले कुछ फीचर आए, सबसे पहला वाला मोबाइल एकदम बिल्कुल कोई फीचर नहीं अच्छे उसमें, है ना, एक रिंगटोन भी ढंग की नहीं होती थी। तो वैसे ही फिर उसके बाद अच्छा फीचर वाला मोबाइल आया और अच्छा फीचर वाला, तो वैसे ही सबसे पहले सेलुलर लेवल के ऑर्गेनिज्म आए जो कि बहुत गरीब, इनके पास कुछ नहीं है, सेल है और उसी सेल से सारा काम कर रहे हैं, ठीक है। सेल जो है अरेंज हो गए हैं लेकिन ये टिश्यू नहीं बनाए हैं। तो सेलुलर लेवल पे आपका क्या आ जाता है, स्पंजेस। स्पंजेस में क्या है, स्पंजेस आज छेदी लाल, उसमें एक तरफ से पानी जा रहा है, दूसरी तरफ से पानी निकल रहा है, बस यही हो रहा है, ठीक है, सेलुलर लेवल। एंड फिर उसके बाद आता है टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें कि सेल, सेल मिल मिल करके क्या बना दिए हैं, टिश्यू बना दिए। फिर आता है ऑर्गन लेवल।
टिश्यू मिल करके ऑर्गन बना दिए। तो टिश्यू लेवल आपको किसमें देखने को मिलेगा? सीलेंट्रेटा में, ठीक है। सीलेंट्रेट में आपको टिश्यू लेवल देखने को मिलेगा। ऑर्गन लेवल आपको किसमें देखने को मिलेगा? प्लेटी हेलमेंथस में। और उसके बाद के जितने ऑर्गेनिज्म होंगे उन सब में क्या देखने को मिलेगा आपको? ऑर्गन सिस्टम लेवल देखने को मिलेगा। एक बात याद रखिए कि अगर एक बार सेलुलर लेवल से टिश्यू लेवल बन गया तो उसके बाद ऑर्गेनिज्म सेलुलर लेवल का नहीं होगा, वो आगे ही बढ़ते जाएगा, फीचर्स ऐड होते जाएंगे ना, भगवान दया करते जा रहे हैं, अच्छा ये भी ले लो, ये भी ले लो, ओके। अब ऑर्गन सिस्टम के बारे में दिया हुआ है। ऑर्गन सिस्टम में आपका डाइजेस्टिव सिस्टम दिया हुआ है और सर्कुलेटरी सिस्टम दिया हुआ है, ठीक है। तो डाइजेस्टिव सिस्टम स्टार्ट होता है प्लेटी हेलमेंथस से। अब आप बोलोगे मैम प्लेटी हेलमेंथस तो ऑर्गन लेवल का था, उसके पास डाइजेस्टिव सिस्टम कहाँ से आया, है ना। तो डाइजेस्टिव सिस्टम अभी जस्ट बनना स्टार्ट हुआ है and digestive system is incomplete. Digestive system इसका कैसा है? इनकम्प्लीट है। इसका मतलब माउथ और एनस के लिए सिंगल ओपनिंग है, खाएंगे भी उसी से, निकालेंगे भी उसी से। और इसके बाद जितने होंगे उनके पास क्या होगा? कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होगा, माउथ और एनस अलग-अलग होगा, ठीक है। फिर सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो दो तरह का सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। अगर सर्कुलेटरी सिस्टम के आधार पे हम बांटते हैं ऑर्गेनिज्म को तो दो तरह का होगा, ओपन और close type of circulatory system. Open circulatory system में क्या होगा कि जो ब्लड है हार्ट से पंप होके एक एक सेल में फैल जाएगी, एक एक सेल नहा रहे होंगे ब्लड में, ठीक है। और क्लोज टाइप में क्या होगा, जैसे हमारा है ब्लड किस में घूम रहा है, वेसल्स में घूम रहा है, ब्लड वेसल्स में पाइप लाइक स्ट्रक्चर बना उसमें घूम रहा है, बंद है बिल्कुल, आर्टरीज वेन्स एंड कैपिलरीज है, लेकिन वहां पर आर्टरी वेन एंड कैपिलरी नहीं होती है, ठीक है। अब सिमेट्री की बात करते हैं। सिमेट्री क्या होता है? सिमेट्री जब हम किसी ऑर्गेनिज्म को कट करते हैं तो वो किस तरह से कट होता है, इक्वल हाफ में कट होता है या अनइक्वल हाफ में कट होता है, ठीक है। तो सिमेट्री में के आधार पे एसिमेट्रिकल टाइप का होता है ऑर्गेनिज्म, रेडियल टाइप का होता है और बाइलेटरल टाइप का होता है। एसिमेट्रिकल में मतलब कोई सिमेट्री ही नहीं है, आड़ा तिरछा जैसा तैसा ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। तो इसमें आ जाते हैं स्पंजेस, इनका कोई सिमेट्री नहीं होता, कोई आकार ही नहीं होता है, कैसे भी ग्रो कर जाते हैं, ठीक है। रेडियल सिमेट्री, रेडियल सिमेट्री में जो ऑर्गेनिज्म है आप उसको कैसे काटेंगे, पिज्जा की तरह, बिल्कुल पिज्जा की तरह, किधर से भी काटो इक्वल हाफ में कट जाएगा, ओके। तो रेडियल सिमेट्री में कौन आएंगे, जिनका बॉडी सिलेंड्रिकल होगा वही कटेगा पिज्जा की तरह। तो सीलेंट्रेटा सिलेंड्रिकल, टीनोफोरा सी से शुरू है सिलेंड्रिकल, एकाइनोडर्माटा इसमें भी सी सी आ रहा है काइनो, तो सिलेंड्रिकल है, तो ये रेडियल सिमेट्री, ठीक है। सीलेंट्रेटा टीनोफोरा और अकाइनोडर्म्स, ये क्या हो गए, रेडियल सिमेट्री हो गए। उसके बाद, उसके बाद जो भी एनिमल बच गए ना बच्चे, वो किस में चला जाएगा, बाईलेटरल में चला जाएगा। ओके, बाईलेटरल मतलब दो इक्वल हाफ में ये बढ़ते हैं। देखो ये बाईलेटरल का हो गया एग्जाम्पल। अब यहाँ से क्वेश्चन आता है लेयर वाले से। ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं ना, या तो, या तो इसकी लेबलिंग आ जाएगी, या फिर इससे पूछेगा कि डिप्लोब्लास्टिक कौन सा है, ट्रिप्लोब्लास्टिक कौन सा है, या फिर डिप्लोब्लास्टिक एनिमल का कोई एक एग्जाम्पल दे देगा, ट्रिप्लोब्लास्टिक का एक एग्जाम्पल दे देगा और उससे पूछेगा कि ये किसका है बॉडी लेयर। ठीक है, इस तरह से घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है। तो देखो डिप्लोब्लास्टिक में हम जानते हैं कि एक्टोडर्म होता है, एंडोडर्म होता है और बीच में क्या होता है, जेली लाइक सब्सटेंस, जैसे दो ब्रेड, ब्रेड के बीच में जैम लगा देते हैं, jelly like substance that is mesoglea. लेकिन इसमें क्या होता है, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीसोडर्म। ठीक है, यहाँ पे ये डिजाइन नहीं दिखाई दे रही है ना, ये क्या है, जेल है, gel like substance that is mesoglea. तो डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, जिसमें तीन लेयर वो ट्रिप्लोब्लास्टिक, जिसमें दो लेयर वो डिप्लोब्लास्टिक। डिप्लोब्लास्टिक में आपका एग्जाम्पल आ जाता है सीलेंट्रेट्स। ठीक है, सीलेंट्रेट्स में आपका डिप्लोब्लास्टिक होगा एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक में सीलेंट्रेट के बाद क्या क्या आते हैं, प्लेटी हेलमेंथस से लेके कॉर्डेट, ये सारे ट्रिप्लोब्लास्टिक। मतलब एक बार फीचर ऐड हो गई तो वो चलती जा रही है, एक बार मोबाइल में कोई फीचर आ जाता है तो वो चलता जाता है ना, चेंज हो हो करके। तो वैसे ही एक बार फीचर आ गई, ट्रिप्लोब्लास्टिक आ गया तो वो चलता जा रहा है। ओके, फिर है सीलम की बारी। सीलम क्या होता है सबसे पहले ये समझिए। ये बॉडी है, ठीक है, ये बॉडी है, इंसान की बॉडी है, ये इंसान की बॉडी है। अब इस इंसान की बॉडी में यहाँ मुंह है, माउथ से लेकर के, माउथ से लेकर के ये एलिमेंट्री कैनाल जा रही है, ये स्टमक है इसका, ये पूरा इसका एलिमेंट्री कैनाल है। ठीक है, एलिमेंट्री कैनाल और जो बॉडी वॉल है, ठीक है, इधर पे साइड में मोटी सी बॉडी वॉल होगी, इधर से बॉडी वॉल होगी। तो एलिमेंट्री कैनाल और बॉडी वॉल के बीच में जो जगह बच रही है, ये जो खाली जगह है, that cavity is known as coelom, that cavity is known as coelom. ठीक है, इसमें आपका रेट्रोपराइटल, रेट्रोविसरल ये सब भी आता है। अभी आपको नहीं पढ़ना इतना डिटेल में, और इस सेशन में तो मैं नहीं पढ़ा सकती इतना डिटेल में, हम सिर्फ एनसीईआरटी में जो लिखा है वही पढ़ेंगे। ओके, कभी और मौका मिला तो बता दूंगी। नाउ इस कैविटी को हम क्या बोलते हैं, सीलम बोलते हैं। अब इससे क्वेश्चन क्या आ सकता है आपका कि सीलम क्या है। Okay, the body cavity between GIT, ठीक है, body cavity between.
जीआईटी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक या फिर alimentary canal, alimentary canal, canal NCERT में साथ साथ लिखते जाएंगे आप, alimentary canal and body wall, ठीक है, बॉडी वॉल, इन दोनों के बीच में जो जगह होती है उसको हम क्या बोलते हैं, जो कैविटी होती है सीलम बोलते हैं। और ये जो जगह है ना खाली नहीं होती, अगर ये खाली होती ना तो आपको कोई पंच मारता तो बिल्कुल ऐसे जो चमड़ी है ना आपके अंदर घुस जाती। ये जो कैविटी है यहाँ क्या भरा होता है, सिलमिक फ्लूइड, ठीक है, सिलमिक फ्लूइड भरा जाता है और ये शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम करता है। शॉक एब्जॉर्बर, कोई चोट वोट आपको अंदरूनी पार्ट में स्टमक में डायरेक्ट नहीं लग जाती है। ओके, जो सीलम है ये किससे लाइंड होता है, मीसोडर्म से लाइंड होता है, ठीक है। सीलम जो है ये किससे लाइन होता है, मीसोडर्म से लाइंड होता है। ओके, एनिमल्स पॉसेसिंग सीलम, अब सीलम के आधार पे आपके तीन तरह के एनिमल्स हो सकते हैं। एक तो जिनके पास सीलम है ही नहीं, ठीक है, जिनके पास सीलम है ही नहीं, जैसे प्लेटी हेलमिन्थस, उसके पहले वाले को तो हम मानते ही नहीं क्योंकि उनके पास तो भाई आ, सेलुलर लेवल टिश्यू लेवल है, ठीक है। ए सिलोमेट्स में जैसे आ गया आपका प्लेटी हेलमिन्थस। उसके बाद जो एस्की हेलमिन्थस है, सीडोसिलोमेट्स, एस्की हेलमिन्थस से बहुत क्वेश्चन आता है, एस्की हेलमिन्थस से कई बार क्वेश्चन आया हुआ है, दिस इज इंपॉर्टेंट. और एस्की हेलमिन्थस जहां आ गया मतलब स्यूडोसिलोमेट, जहां स्यूडोसिलोमेट आ गया मतलब एस्की हेलमिन्थस, ठीक है, वो उसका ट्रेडमार्क है। और एस्की हेलमिन्थस के बाद जितने बच गए, जितने बच गए एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, कॉर्डेट्स, सभी में क्या है, सीलम है। तो सभी को हम क्या बोलते हैं, सीलोमेट्स बोलते हैं। ओके, और क्या क्वेश्चन आता है, डायग्राम से क्वेश्चन आता है। ये डायग्राम तीनों दे दिए जाएंगे और आपसे पूछेगा कि कौन सा ए सिलोमेट है, कौन सा स्यूडोसिलोमेट है, ठीक है। तो ये जो थर्ड वाला है, थर्ड वाला जो दिख रहा है ये क्या है, ए सिलोमेट, इसमें कोई सीलम बीच में नहीं प्रेजेंट है कहीं भी। ये आपकी क्या है, ये आपकी एलिमेंट्री कैनाल है, एलिमेंट्री कैनाल है, ये बॉडी वॉल है, बॉडी वॉल और एलिमेंट्री कैनाल के बीच में कोई जगह खाली नहीं है। सीलम वाले में देखिए ये आपकी एलिमेंट्री कैनाल है, ठीक है। बॉडी को, बॉडी को अगर ये इंसान की बॉडी है, इंसान की बॉडी है, यूं कट कर दें, यूं कट कर दें और यहाँ से झांक करके देखा जाए, ऐसे झांक कर देखा जाए तो हमको कैविटी दिखती है। इधर बॉडी वॉल दिखता है, बीच में आपका एलिमेंट्री कैनाल और कैविटी दिखती है, ठीक है। तो हम इसको सोच रहे हैं कि कट किया और देख रहे हैं, तो ये बीच में आपका क्या है बच्चे, ये बीच में एलिमेंट्री कैनाल जा रही है ऐसे, ठीक है, ये एलिमेंट्री कैनाल जा रही है, उसकी लाइनिंग ऐसे।
ये बॉडी वॉल हो गई, ये मीसोडर्म हो गया, ठीक है, ये एक्टोडर्म हो गया, ये मीसोडर्म हो गया। और यहाँ पे आपका क्या है बच्चे, यहाँ पे ये क्या हो गया, आपकी सीलम हो गई। यहाँ पे क्या हो गया, ये सीलम कैविटी बीच में, जो कि किससे भरी हुई है, जो कि किससे भरी हुई है, सीलमिक फ्लूइड से भरी है, सीलमिक फ्लूइड से भरी हुई है। Is this clear? Okay, आगे बढ़ते हैं। सेगमेंटेशन। सेगमेंटेशन के आधार पर देखो, बॉडी जो सेगमेंटेड होती है, हमारी बॉडी भी अंदर में सेगमेंटेड है, ठीक है। जैसे थोरेसिक कैविटी, एब्डोमिनल कैविटी है ना, लिम्स हमारे पास अलग से हैं, तो हमारी बॉडी भी सेगमेंटेड है। In some animal the body is externally and internally divided into segment with serial repetition of at least some organ, ठीक है, कोई ऑर्गन बार बार रिपीट हो रहा है। जैसे अर्थवॉर्म में, अर्थवॉर्म में देखते हो बहुत सारे रेपिटेशन आपको देखने को मिलते हैं, और इसको हम क्या बोलते हैं, मेटामेरिक सेगमेंटेशन बोलते हैं, और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, मेटामेरिज्म बोलते हैं। और ये जो सेगमेंट पाए जाते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, मेटामर बोलते हैं। ये जो सेगमेंट अर्थवॉर्म में जैसे आपको सेगमेंट देखने को मिल रहा है, बाहर से तो है ही, वो सेगमेंट अंदर तक प्रेजेंट है, ठीक है, वो सेगमेंट अंदर तक प्रेजेंट है, इसको हम क्या बोल रहे हैं, मेटामर बोल रहे हैं। और आपको क्वेश्चन आता है स्यूडो मेटामेरिज्म किसमें देखने को मिलता है, स्यूडो मेटामेरिज्म किसमें देखने को मिलता है, फॉल्स मेटामेरिज्म तो टीनिया, टीनिया में देखने को मिलता है, ठीक है। और सेगमेंटेशन किसमें देखने को मिलता है, आर्थ्रोपॉड्स में, आर्थ्रोपॉड्स में आप देखते हैं, ठीक है। तो सेगमेंटेशन किसमें किसमें है, Annelida, Arthropoda, Arthropoda and Chordata, इन तीनों में आपको सेगमेंटेशन देखने को मिलते हैं या मेटामेरिज्म देखने को मिलते हैं। तो ये आप लिख लेंगे, एनसीईआरटी में जो भी लिखवा रही हूं मैं वो आप लिखते जाएंगे। फिर है नोटोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड से बहुत क्वेश्चन आते हैं। नोटोकॉर्ड से ये जो इतनी छोटी सी लाइन है इससे बहुत क्वेश्चन आता है। क्या क्वेश्चन आएगा, no which one of the following is correct about notochord. तो सबसे पहले आपको ये जानना है कि नोटोकॉर्ड होता क्या है। हाँ, नोटोकॉर्ड बच्चे एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर है, एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर है जो एम्ब्रायनिक स्टेज में जब बच्चा छोटा होता है ना, ऐसे इस तरह से डेवलप हो रहा होता है, तो यहाँ पे ना नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होते हैं और इसके ऊपर बाहर में नर्व कॉर्ड होता है। तो नोटोकॉर्ड ना आगे चल के, आगे चल के यही नोटोकॉर्ड, नोटोकॉर्ड किस में बदल जाता है, वर्टिब्रल कॉलम में बदल जाता है, हम में, वर्टिब्रल कॉलम में। इसीलिए हम वर्टिब्रेट कहलाते हैं। जिनमें नहीं बदलता है वो वर्टिब्रेट नहीं कहलाते हैं। और यहाँ पे होता है नर्व कॉर्ड, नर्व कॉर्ड इसके ऊपर नर्व कॉर्ड होता है और जो नर्व कॉर्ड होता है वो स्पाइनल कॉर्ड में बदल जाता है, ठीक है। तो नोटोकॉर्ड कहाँ प्रेजेंट होता है, मीसोडर्मली डिराइव्ड होता है, रॉड लाइक स्ट्रक्चर। तो आपको आएगा notochord is मीसोडर्मली नहीं लिख करके एक्टोडर्मली दे देगा। तो आपको याद रखना है ये कैसे ओरिजिनेट होता है, मीसोडर्मली ओरिजिनेट होता है। रॉड लाइक स्ट्रक्चर है, किधर प्रेजेंट है, पीछे प्रेजेंट है ना, वर्टिबर वर्टिब्रल कॉलम हमारा पीछे बनता है, तो याद रखना ये पीछे है, आगे नहीं है। तो डॉर्सल साइड में प्रेजेंट है ड्यूरिंग एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। कब होता है, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के टाइम पे बनता है ये, ठीक है। एनिमल विथ नोटोकॉर्ड, जिनमें नोटोकॉर्ड होता है, चाहे थ्रू आउट द लाइफ रहे चाहे पहले रहे, कुछ समय के लिए रहे, उनको हम क्या बोलते हैं, कॉर्डेट्स बोलते हैं। उनको हम क्या बोलते हैं, कॉर्डेट्स। और जिनमें नहीं होता उनको हम नॉन कॉर्डेट्स बोलते हैं। तो पॉरीफेरा से अकाइनोडर्म्स में नहीं होता है, अकाइनोडर्म्स के बाद जितने हैं उनमें क्या होता है, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है। ओके, तो सबसे पहले तो आपको लाइन से याद रखना है फाइलम के नाम, तभी आप इस चैप्टर की सारी चीज़ों को ना एक बार में याद कर रख सकते हैं। और मैं लास्ट में बताऊंगी आपको कि कैसे आपको सारी चीज़ों को याद करना है, रिवाइज करना है बहुत कम समय में। ओके, तो आपको सबसे पहले याद करना है फाइलम पॉरीफेरा से लेकर के लास्ट तक आपका कॉर्डेटा तक, और कॉर्डेटा के भी कितने आपके क्लासेस हैं वो याद करना है। तो इन सब की ट्रिक की जो लिंक है आई बटन में दिया हुआ है, वहां से आप याद कर सकते हैं, ठीक है ना। हम आ जाते हैं सीधे फाइलम पॉरीफेरा में। हमने क्राइटेरिया तो पढ़ लिया, अब हम पॉरीफेरा के बारे में पढ़ेंगे। पॉरीफेरा से आपको क्या-क्या क्वेश्चन बनता है। सबसे पहले तो डायग्राम, डायग्राम मस्ट है। ये डायग्राम दे देगा आपको, बोलेगा कि पहचानने। फिर आपको क्या दे देगा कि भाई ऑस्क्यूलम किस में होता है, ऑस्टिया किस में होता है, ऑस्टिया छोटा पोर है या ऑस्क्यूलम बड़ा पोर है। तो भाई याद रखना है जो पॉरीफेरा ना बहुत गरीब है, एकदम गरीब है। सबसे पहले आया तो इसके पास कोई फीचर भी नहीं है, कुछ नहीं है, सेल है, सेल एग्रीगेट होकर के एक स्ट्रक्चर बना दिए हैं और उसमें क्या है, बहुत सारे होल्स हैं, बहुत सारे होल्स हैं। अब इस होल से पानी आ रहा है, फिर पानी उगल रहे हैं, अंदर पानी ले रहे हैं छोटे छोटे ऑस्टिया से, ऑस्टिया से पानी अंदर जा रहा है और फिर ऑस्क्यूलम से बाहर उगल रहे हैं। दिन भर इनका यही काम है, बैठे रहना एक जगह, सेसाइल होते, कहीं मूव नहीं कर सकते और देखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं, खासकर यूप्लेक्टेला बहुत खूबसूरत होते हैं और कई देशों में तो गिफ्ट भी किया जाता है इसको, ठीक है। तो इनमें क्या प्रेजेंट होता है, ऑस्टिया एंड ऑस्क्यूलम होता है और बीच में ना कैविटी खाली रहता है, पूरा पूरा बीच में खाली, तो उसको हम क्या बोलते हैं, स्पॉन्जोसील। स्पॉन्ज के अंदर जो सील कैविटी प्रेजेंट है उसको स्पॉन्जोसील बोल रहे हैं। ओके, सेलुलर लेवल इसका ऑर्गेनाइजेशन है, सबसे पहले आया तो सेलुलर लेवल होगा। फिर उसके बाद इनके पास वाटर ट्रांसपोर्ट कैनाल सिस्टम होता है, वही इधर से पानी गया बाहर से निकला, बस यही कैनाल सिस्टम है इनका, ठीक है।
और इसी पाथवे से ये मतलब सब कुछ कर रहे हैं, सारा काम कर रहे हैं, removal of waste, respiratory exchange, सारा काम इसी से कर रहे हैं। अब खास बात इनके पास क्या है, स्पेशल, स्पेशल फीचर इनके पास क्या है, स्पेशल फीचर, स्पेशल फीचर है इनके पास कोएनोसाइट्स है, जिसको कॉलर सेल बोलते हैं, ठीक है। तो इनके पास कुछ है नहीं लेकिन घमंड बहुत है, ठीक है, इनके पास कुछ है नहीं लेकिन घमंड बहुत है। कॉलर, हाँ भाई हम तो छेदी लाल हैं, ओके, कॉलर सेल है इनके पास। डाइजेशन इनका इंट्रासेलुलर, अब तो कुछ है नहीं तो सेल से ही डाइजेशन करेंगे, तो सेल के अंदर ही डाइजेशन वगैरह चल रही है, ओके। इनके अंदर अब ये इस तरह से जब कुछ है नहीं तो ये इनको तो ऐसे ऐसे हो जाना चाहिए, स्पॉन्जेस को ऐसे लटक जाना चाहिए, लेकिन कैसे ये खड़े हैं, ये स्ट्रक्चर कैसे मेंटेन है इनका, आड़ा तिरछा स्ट्रक्चर ये मेंटेन है इनका स्केलेटल सिस्टम की वजह से। वो स्केलेटन किसका बना हुआ है, स्पाइक्यूल्स का बना हुआ है, ठीक है, या स्पॉन्जिन फाइबर्स किसके बने हुए हैं, फाइबर्स के बने हुए हैं, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, स्पाइक्यूल्स बोल रहे हैं। सेक्स कोई सेपरेटेड नहीं है इनका, ओके। ये रिप्रोडक्शन कैसे करते हैं, एसेक्सुअली भी करते हैं फ्रेगमेंटेशन के थ्रू, और सेक्सुअली भी करते हैं by gametes, okay. Fertilization internal होता है, डेवलपमेंट इनका इनडायरेक्ट हैविंग लार्वा स्टेज, और जो कि लार्वा स्टेज अलग होता है एडल्ट से, ये बात इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कहाँ से बच्चे, बनता है इस एग्जाम्पल से, ठीक है। सबके एग्जाम्पल की ट्रिक भी मैं बना चुकी हूँ, वो आपके प्लेलिस्ट में दिया हुआ है। animal kingdom के बहुत सारे ट्रिक बने हुए हैं, वो आप वहाँ से देख सकते हैं। फिर है एग्जाम्पल को कैसे याद रखना है उसके कॉमन नेम के साथ, ओके। तो साइकॉन का साइफा, ये दोनों मिल रहा है नाम। फिर है स्पॉन्जिला गीला गीला, गीला गीला क्या है, वाटर स्पॉन्ज है। You Spongia को हम बाथ स्पॉन्ज बोलते हैं, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। बाथ स्पंज किसको बोलते हैं, you Spongia. Bath sponge किसको बोल रहे हैं, you Spongia. तुमने मेरा स्पंज ले लिया, बाथ स्पंज, मैं किससे नहाऊं, ठीक है। फिर है फाइलम सीलेंट्रेटा। अब इसके पास भाई ये छेदीलाल से कुछ तो अच्छा होगा, पोरीफेरा से कुछ अच्छा होगा, ठीक है। तो अब इसमें से कुछ जो है घूमना फिरना चालू कर दिए, वो तो पूरा सेसाइल था, अब इसमें से कुछ क्या है, थोड़े से फ्री स्विमिंग है, ओके। ये मोस्टली मरीन होते हैं, सेसाइल होते हैं, फ्री स्विमिंग, और इनमें सिमेट्री पाई जाने लगी। इनमें वो तो एसिमेट्रिकल था, इनमें सिमेट्री, कौन सी सिमेट्री, रेडियल सिमेट्री, कहीं से भी काटो पिज्जा जैसा बराबर, ओके। इनके पास खास बात क्या है, नीडोब्लास्ट है, ठीक है, नीडोब्लास्ट है, जिनमें कि क्या होता है, स्टिंगिंग कैप्सूल होते हैं और निमेटोसिस्ट होते हैं। नीडोब्लास्ट है। पहले वाले के पास क्या है, कॉलर सेल है, ठीक है, इसके पास क्या है, नीडोब्लास्ट है, ओके। नीडोब्लास्ट से याद रखो नीडल लाइक है, नीडोब्लास्ट इज Needle like, needle like stinging, ठीक है, स्टिंगिंग, स्टिंगिंग कैप्सूल है इसके पास, जो कि कहाँ प्रेजेंट होता है, इसके टेंटेकल्स में। हाइड्रा देखा है ना, उसके टेंटेकल्स होते हैं, उसमें नीडोब्लास्ट है। अब ये खड़े हैं एक जगह, तो क्या करेंगे, उसको पकड़ेंगे, इधर उधर जो भी ऑर्गेनिज्म आ रहा है उसको अपने टेंटेकल से पकड़ेंगे, और टेंटेकल सॉफ्ट होगी तो स्लिप नहीं कर जाएँगे, तो इसीलिए उसमें क्या है, स्टिंगिंग, नीडल लाइक क्या है, स्टिंगिंग कैप्सूल है, जिससे वो उसको कैप्चर कर रहे हैं अपने प्रे को। सो नीडोब्लास्ट किस लिए है, एंकरेज के लिए, डिफेंस के लिए, कैप्चर करने के लिए। कोई इधर उधर जा रहा है, आप हाइड्रा के पास जाओगे थप्पड़ लगा देगा आपको, हम्म, थप्पड़ लगा देगा कस के। फिर इनका टिश्यू लेवल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होता है, डिप्लोब्लास्टिक होता है, ये तो हमने शुरू में ही पढ़ लिया। इनके पास सिंगल ओपनिंग है जिसको हम हाइपोस्टोम बोलते हैं। ओके, गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी, अभी एलिमेंट्री कैनाल नहीं बना है बेटा, अभी गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी है जिसमें एक सिंगल, ठीक है, वहाँ पे एक हाइपोस्टोम प्रेजेंट है with a single opening mouth on hypostome. Okay, digestion इसका एक्स्ट्रा सेलुलर इंट्रा सेलुलर दोनों तरह का है। एंड इनके पास इनकी जो स्केलेटन बनी हुई होती है वो कैल्शियम कार्बोनेट की होती है। इनकी स्केलेटन क्या, स्केलेटन किसकी बनी है, कैल्शियम कार्बोनेट की बनी है। अब देखो क्वेश्चन किस कैसे आता है, आता है कि नीडोब्लास्ट किस में प्रेजेंट होता है, या मैच दी फॉलोइंग करके आ जाएगा। नीडोब्लास्ट पोरीफेरा में होता है, ठीक है, कोएनोसाइट्स आपका सीलेंट्रेटा में होता है, ऐसे उल्टा करके दिया होगा, मैच दी फॉलोइंग करके आ जाएगा आपको। फिर आ जाएगा which one of the following is true about the Coelenterata, ऐसे करके आ जाएँगे। ओके, फिर इनके पास अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है, पॉलिप एंड मेड्यूसा होता है, ठीक है। पॉलिप से क्वेश्चन आएगा, पॉलिप और मेड्यूसा में क्या अंतर है बेटा। पॉलिप जो होता है, पॉलिप ना एक जगह बैठा रहता है, सेसाइल पॉलिप पहले आया तो बैठा रहेगा, और मेड्यूसा मस्त होके अम्ब्रेला की तरह मूव करेगी। मेड्यूसा क्या करेगी, मूव करेगी मस्त होकर के। और पॉलिप जो होगा, पॉलिप जो होगा ये क्या करेगा, एसेक्सुअली रिप्रोडक्शन करेगा। जो एक जगह बैठा है वो क्या सेक्सुअली रिप्रोडक्शन करेगा, और जो मेड्यूसा जो घूम रही है वो अपना मेट ढूंढेगी, घूम घूम के मेट ढूंढेगी, और कैसे करेगी, सेक्सुअली रिप्रोडक्शन करेगी। Is this clear? ठीक है, तो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है, पहले पॉलिप होता है, पॉलिप एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करके मेड्यूसा बनाता है, और मेड्यूसा फिर सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है, फिर वो उससे जो बच्चे बनते हैं वो पॉलिप बनते हैं। ठीक है।
The former is sessile, cylindrical form होता है। पॉलिप जो है आपका सेसाइल है, सिलेंड्रिकल होता है, ओके, जिसमें कि आपका हाइड्रा और एडम्सिया आ गए। हाइड्रा एडम्सिया चुपचाप एक जगह खड़े रहते हैं। और जो ऑरेलिया है, जेलीफिश जिसको हम बोल रहे हैं, ऑरेलिया, ऑरेलिया को एयर में मूव करना पसंद है, एयर में मूव नहीं करती, याद कराने के लिए बोल रही हूँ, ठीक है। नाउ फिर आपका आता है एग्जाम्पल से क्वेश्चन। एग्जाम्पल में है आपका फाइसेलिया, पुर्तगीज और मैन ऑफ वॉर किसको बोलते हैं? फाइसेलिया को बोलते हैं। अब ये गूगल में ढूंढ लेना क्यों बोलते हैं इसको, ठीक है, अच्छी इंटरेस्टिंग कहानी है। एडम्सिया, सी एनिमोन, पेनाटुला, पेन से याद रखना, pen, sea pen, Pennatula, sea pen, pen pen दोनों मिल रहे हैं। फैन, ठीक है, गर्मी लग रही, गौरगोनिया, सी फैन, गर्मी लग रही भाई तो गर्मी गॉन है ना, गौरगोनिया, गर्मी लग रही है, ओके। और एडम्सिया में एनीमोन, जो एडम है, एडम है जो आदमी है वो एनिमल को खाता है, एनीमोन एनिमल को खाता है। फिर मीन ड्राइव, मरीन ड्राइव के लिए, मरीन ड्राइव के लिए हमारे दिमाग में क्या चलती रहती है, हम्म, ये उथल पुथल चलती रहती है, चलो मरीन ड्राइव करके जाते हैं, मीन ड्रीना मरीन ड्राइव, ठीक है, ओके, ब्रेन कोरल। ऐसे करके आप ना आ, कुछ अजीब अजीब सी वाइड से स्टोरी बना करके याद कर सकते हैं। नाउ फाइलम टीनोफोरा, टीनोफोरा इसके बाद तो टीनोफोरा को हम कॉम जेलीज भी कहते हैं। एंड टीनोफोरा के पास क्या है, कॉम्ब प्लेट है। अब देखो ये अलग लेवल का हीरो है, ये कंघी कर रहा है, पहला वाला कॉलर घुमा रहा है, दूसरा वाला चमाटे मार रहा है सबको, और ये कंघी कर रहा है, ठीक है। ऐसे याद करते जाओ। इसके पास क्या है, कॉम्ब प्लेट है। अभी ये टिश्यू लेवल ही है और डिप्लोब्लास्टिक ही है और रेडियल सिमेट्री ही है, ओके। कॉम्ब प्लेट किस में हेल्प करता है, इसके लोकोमोशन में हेल्प करता है। कॉम्ब प्लेट लोकोमोशन में हेल्प करता है। और टीनोफोरा पहले ना सीलेंट्रेट में ही आते थे, लेकिन टीनोफोरा ने हड़ताल मचा दी कि भाई हम कुछ अलग हैं, हमें लाइट आती है रात में। टीनोफोरा को देखोगे बहुत खूबसूरत लगते हैं समुद्र के अंदर, ठीक है। तो इनमें बायोल्यूमिनेसेंस प्रॉपर्टी होती है, तो पूछा जाएगा बायोल्यूमिनेसेंस प्रॉपर्टी किसमें होती है, तो टीनोफोरा में होती है। तो स्टाइल तो मारेंगे ही, कम, कंघी तो चलाएंगे ही, है ना, ठीक है। सेक्स सेपरेटेड नहीं होते हैं। और रिप्रोडक्शन, ये इंपॉर्टेंट है, रिप्रोडक्शन इनमें सिर्फ सेक्सुअल मीन से होता है, एसेक्सुअली रिप्रोडक्शन नहीं करते हैं, ओके। एग्जाम्पल इसका दो ही है, प्लूरोब्राचिया और टीनोप्लाना, प्लूरोब्राचिया और टीनोप्लाना।
Now Platyhelminthes, Platyhelminthes, हाँ ना, प्लेटी का मतलब हो गया फ्लैट, प्लेट जैसा फ्लैट, ठीक है। प्लेटी का मतलब क्या हो गया, फ्लैट, और हेलमिंथस का मतलब होता है ना वॉर्म्स, वॉर्म्स जो होते हैं, फ्लैट वॉर्म्स, ओके। तो इनकी बॉडी एकदम चपटी होती है, जैसे किसी को मार के चप्पल से चपटा कर दिया हो, तो बिल्कुल इनकी बॉडी कैसी होती है, चपटी। और इनमें से अब यहाँ से ना कुछ स्पेशल फीचर आने लगे। स्पेशल फीचर क्या आने लगे, अभी तक डिप्लोब्लास्टिक थे, प्लेटी हेलमिंथस से ट्रिप्लोब्लास्टिक हो गए। ए सिलोमेट है ये, और सिमेट्री भी अभी तक रेडियल थी, अब कैसी हो गई, बाइलेटरल। शुरू के तीन, शुरू का पहला तो बिल्कुल सिमेट्री नहीं, दो रेडियल और ये बाइलेटरल सिमेट्री का हो गया, ठीक है। हुक और सकर होते हैं, चूंकि ये वॉर्म्स है तो इसके पास हुक्स और सकर होंगे ना, तभी तो ये खून चूसेगा आपका, ओके। इनके पास फ्लेम सेल होता है, एक्स्ट्रा में क्या याद रखना, फ्लेम सेल होता है जो कि एक्सक्रीशन में हेल्प करता है। तो कैसे याद रखना, प्लेट है, प्लेट के ऊपर आग जल रही है, फ्लेम सेल, ठीक है। तो प्लेटी हेलमिंथस के पास होता है flame cell for the excretion. और सेक्सेस इनके अलग-अलग नहीं होते, मेल फीमेल दोनों एक ही में होती है, ओके। एंड इसका जो एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है that is planaria. ये रीजनरेशन कैपेसिटी होती है, जितने बार काटोगे उतना ज़्यादा रीजनरेट करता है वो, उतना अगर प्लेनेरिया घर में आ गया, दस हिस्से कर दिए तो दस और प्लेनेरिया घर में हो जाएंगे, ठीक है। और एग्जाम्पल इसका है टीनिया और फेसियोला लीवर फ्लूक। प्लेटी हेलमिंथस सबसे इजी है। फिर है एस्केलमिंथस। एस्केलमिंथस, एस्कल का मतलब ही होता है, एस का मतलब ही होता है राउंड, और हेलमिंथस का मतलब हो गया वॉर्म, ठीक है, राउंड वॉर्म, ये बहुत बीमारियां करता है। और इसमें राउंड वॉर्म में अब स्पेशल फीचर क्या आ गया बच्चे, कि इसके पास स्यूडोसिलोमेट है, सबसे पहली बात स्यूडोसिलोमेट है, और ये ऑर्गन सिस्टम लेवल यहाँ से स्टार्ट होता है, ऑर्गन सिस्टम लेवल स्टार्ट होता है, स्यूडोसिलोमेट है, बाकी सारी चीजें तो पुरानी है। एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट है इसका, ठीक है। इसके पास मस्कुलर फेरिन्स है, इससे क्वेश्चन आता है। और ये अब इसके सेक्सेस सेपरेटेड हैं, अब ये डाइएसियस हो गया। डाइएसियस का मतलब क्या होता है बच्चे, डाई का मतलब होता है, डाई का मतलब होता है टू, और ईसीएस का मतलब होता है, ईसीएस का मतलब होता है हाउस, मतलब लड़का लड़की अलग घर में रहते हैं, लड़का लड़की जो है ना एक ही, एक ही एनिमल में नहीं होंगे, अलग घर में होंगे, ठीक है। तो मेल इसमें छोटा और फीमेल होती है लंबी, ठीक है। एक ऊंचा लंबा कद, दूजा सोणिए तू हद, ये इसको देख के गाना गा रहा है, एक ऊंचा लंबा कद, दूजा सोणिए तू हद, है ना, लंबी भी है हद भी कर रही है। हम्म, फिर मेल एंड फीमेल अलग अलग हैं, फीमेल लंबी है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल, ये सब तो ठीक है। ओके, नाउ अब इसमें और इम्पोर्टेंट बात क्या है, ये पैरासिटिक होते हैं, बहुत सारी बीमारियां करते हैं, वो तो प्लेटीहेलमिन्थस भी करता है। ओके, लेकिन एग्जाम्पल में एस्केरिस याद रखना है, एस्केरिस राउंड वॉर्म को बोलते हैं, ठीक है, राउंड वॉर्म एस कर रहा है, राउंड वॉर्म, ठीक है, लट्टू की तरह राउंड राउंड होके एस कर रहा है। वुचेरिया, ठीक है, वुचेरिया फिलेरियल वॉर्म, जो फिलेरिया, हाँ हाथी पांव सुना होगा ना, हाथी पांव हो जाता है, ऐसा मोटा सा पांव हो जाता है, वो वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी से होता है, वुचेरिया मलाई, ठीक है। फिर एनसाइक्लोस्टोमाटा हुक वॉर्म, ओके, साइकिल में क्या लगा हुआ है, हुक लगा है, साइकिल में क्या लगा है, हुक लगा है। बेटा साइंटिफिक नेम और कॉमन नेम से बहुत आपका मैच दी फॉलोइंग आता है। ओके ओके, याद हो गया, राउंड वॉर्म ऐस कर रहा है, ठीक, फिर फिलेरिया बीमारी दे रहा है और हुक लगा है साइकिल में, एन साइक्लोस्टोमाटा। ना एनालिडा पे आते हैं। एनालिडा के पास खास बात क्या है? एनालिडा के पास खास बात है बच्चे, इससे जो क्वेश्चन आता है वो मैं आपको बताती हूँ। इसमें ऑर्गन सिस्टम ये सब बाइलेटरल तो अभी तक चलता आ रहा है, ठीक है। इसमें खास बात ये है मेटामेरिकली सेगमेंटेड है। ओके, मेटामेरिकली सेगमेंटेशन यहाँ से शुरू हो गया, सीलोमेट है। ओके, और खास बात इनके पास क्या होती है कि जो आपका नेरिस है, ठीक है, नेरिस इसमें जो है वो डाइएसियस है, नेरिस डाइएसियस है और अर्थवॉर्म एंड लीचेस मोनोएसियस हो गए। अर्थवॉर्म और लीचेस ने भगवान से बोला कि भगवान ठीक है आपने इसमें एस्केलमिन्थस से हमें डाइसियस बना दिया, लेकिन हमें फिर से मोनोएसियस बनना है, ठीक है, हमें फिर से लड़का लड़की एक ही में चाहिए। तो नेरिस ने मना कर दिया, ना ना ना, लड़का लड़की अलग, डाइसियस होंगे हम। तो नेरिस में, नेरिस क्या होता है, डाइसियस होता है। और क्या खास बात है, हाँ, एनेलिडा का मतलब होता है रिंग, रिंग, ठीक है, देख रहे हो कितने सारे रिंग लाइक स्ट्रक्चर, ऐसे गोल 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 गोल, और ये सभी क्या है, सेगमेंट, ऊपर से तो कटे हैं, अंदर से भी कटे हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, ट्रू मेटामर्स। ओके, मेटामर्स बोलते हैं, और ये पूरा रिंग लाइक बन रहा है। ओके, इनके बहुत सारे पैर होते हैं, भगवान ने यहाँ पे बहुत सारे पैर दे दिए, अभी तक पैर नहीं थे किसके पास, यहाँ से अपेंडेजेस आना शुरू हो गए, बहुत सारे पैर आना शुरू हो गए। भगवान ने पैर दिया, छप्पड़ फाड़ के दिया, ठीक है, छप्पड़ फाड़ के दिया कि लो भाई पैरापोडिया, इसको क्या बोल दिए, पैरापोडिया, जो कि स्विमिंग में हेल्प कर रहा है। फिर क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम यहाँ से प्रेजेंट हो गया बच्चे, ठीक है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट हो गया। इससे पहले वाले से आपका कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम शुरू हुआ था, यहाँ से क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। फिर इसमें एक्सक्रीशन किसके हेल्प से होता है? नेफ्रीडिया। तो Annelida nephridia, Annelida nephridia, Annelida nephridia, excretion के लिए हेल्प होता है। ओके, फिर इसके एग्जाम्पल आप याद कर लीजिए, नेरिस, नाना नाना नारे, अलग रहना है, डाइसियस रहना है। फिर उसके बाद कौन बोल रहा है? हिरुडियाना और आपका अर्थवॉर्म, तीन ही तो हैं, ठीक है, अर्थवॉर्म, हिरुडिया, हिरुडिनेरिया और नेरिस। फिर है आर्थ्रोपोडा, सबसे सबसे लार्जेस्ट फाइनल एनिमेलिया का कोई है तो आर्थ्रोपोडा है, सबसे ज्यादा इंसेक्ट, हर जगह इंसेक्ट ही इंसेक्ट, ठीक है, इसमें सारे क्या आ जाते हैं? इंसेक्ट आते हैं। फिर इसमें क्या खास बात है, ऑर्गन सिस्टम चल रहा है, बाइलेटरल, ये सब तो चल ही रहा है पहले से। इसमें खास बात यह है कि काइटिनस एक्सोस्केलेटन इसमें आ गया और body is divided into head, thorax and abdomen. Okay, और पैर पहले बहुत सारे दे दिए थे भगवान ने, अब बोला कि ज्वाइंटेड अपेंडेजेस होंगे। आर्थ्रोपोडा का ही मतलब होता है ज्वाइंटेड अपेंडेजेस, पोडा मतलब अपेंडेजेस, लेग, और आर्थ्रो का मतलब होता है ज्वाइंटेड। रेस्पिरेटरी ऑर्गन इसके क्या-क्या होते हैं? Gills, book gills, book lungs, tracheal system, ये सब इनमें होते हैं। बुक लंग्स आपको स्पाइडर में मिल जाएगा, ठीक है। फिर सर्कुलेटरी सिस्टम इनका ओपन टाइप का होता है। सर्कुलेटरी सिस्टम इससे पहले क्लोज हो गया था, लेकिन यहाँ पे सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन हो गया। मतलब ये जैसे भगवान से मिन्नतें कर रहे हैं कि भगवान खोल दो, हैं, जैसे अर्थवॉर्म ने मिन्नतें की कि भगवान हमें फिर से मोनोइसियस बना दो, डाइसियस नहीं बनना, क्योंकि एक बार जो फीचर आ जाता है वही चलता है, लेकिन ये सब एक्सेप्शन है। सर्कुलेटरी सिस्टम क्या हो गया? ओपन है। Okay, sensory organ like antenna, ये सब तो है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट है इनके पास एक बैलेंसिंग ऑर्गन होता है जिसको स्टेटोसिस्ट बोलते हैं। स्टेटोसिस्ट बैलेंसिंग ऑर्गन प्रेजेंट होता है, ठीक है। फिर excretion takes place through Malpighian tubules. Malpighian tubules present होता है जो आप कॉकरोच में पढ़ते हैं, ठीक है। आप ये बताएंगे मुझे कि कितने मेल्फीजियन ट्यूब्यूल्स इनमें प्रेजेंट होते हैं, नंबर बताएंगे मेल्फीजियन ट्यूब्यूल्स का, उससे क्वेश्चन आता है। एक्सक्रीशन किससे होता है? मेल्फीजियन ट्यूब्यूल से होता है। मेल्फीजियन कैनाल लिखा होगा तो गलत है, मेल्फीजियन ट्यूब्यूल्स ही होना चाहिए, ऐसे घुमा के क्वेश्चन देगा आपको, ठीक है। ये डाइसियस होते हैं, डाइसियस मतलब मेल कॉकरोच अलग होगा, फीमेल कॉकरोच अलग होगी। Then example से क्वेश्चन आते हैं। एग्जाम्पल में एपिस तो हनी बी को बोलते हैं, Apis indica, Bombyx mori silkworm, Laccifer lac जिससे लाख की चूड़ियाँ बनती है ना उसकी, लैक इंसेक्ट्स। फिर आ, जो लॉकस्ट है, और लिम्यूलस है। लिम्यूलस से क्वेश्चन आता है कि लिम्यूलस को क्या बोलते हैं, लिविंग फॉसिल बोलते हैं। Which one of the following is known as living fossil, तो लिम्यूलस, ठीक है। प्लांट किंगडम में कौन था, इक्विसेटम लिविंग फॉसिल, और यहाँ पे कौन है लिविंग फॉसिल, लिम्यूलस है। फिर आपका ग्रिगेरियस पेस्ट कौन है, लॉकस्टा। नाउ ऐसे इसके एग्जाम्पल से उतने क्वेश्चन नहीं आते हैं। मोलस्का की बात करते हैं। मोलस्का, अब देखो क्या है, भगवान ने पूरा भर भर के पैर दे दिया एनालिडा को, उसके बाद थोड़ा सा पैर कम कर दिया आर्थ्रोपोडा में। अब मोलस्का में बिल्कुल ही पैर कम कर दिया, क्यों? क्योंकि आर्थ्रोपोडा में ना आतंक मचा दिया, आर्थ्रोपोडा के जितने इंसेक्ट है उन्होंने आतंक मचा दिया। अब कॉकरोच को देख लो, मारने जाओ भाग जाता है बिल्कुल जल्दी जल्दी। देखा कि भाई जी, जीना हराम कर दिया है इंसानों का, तो अब इनके पैर ही छीन लिए। अब तुम चलो आराम से, यूँ आगे बढ़ो, फिर पीछे आओ, फिर आगे बढ़ो, बहुत धीरे। तो मोलस्का के पास अब पैर नहीं है। ये सेकंड लार्जेस्ट एनिमल फाइलम है। डाइसेक्शन वगैरह अगर करना होगा तो आपको यही मिलेगा मोलस्का आजकल, ठीक है। तो ट्रिप्लोब्लास्टिक, सिमेट्रिकल, सीलोमेट, ये सब पुरानी बात है। इसके पास खास क्या है, खास क्या है इसके पास? इसके पास इसकी जो बॉडी होती है, body is divided into head, muscular foot and visceral hump से डिवाइडेड होती है, ठीक है। Head, muscular foot and visceral hump होता है। A soft and spongy layer of skin forms a mantle over the visceral hump. Hump किसको बोलते हैं? ये ऐसे हम्प, ठीक है, उसके ऊपर आपका क्या है, मेंटल है। ओके, नाउ इनके पास, इनके पास एक स्पेशल, अ, जो स्ट्रक्चर है that is known as radula. Radula को हम रेस्पिंग ऑर्गन बोलते हैं, जो कि फीडिंग के लिए होता है। Radula is rasping organ for the feeding. इससे क्वेश्चन आता है, दिस इज इंपॉर्टेंट। ओके, इसका एग्जाम्पल क्या है, पाइला है, ऑक्टोपस है, पाइला है, ऑक्टोपस है, और इनके कॉमन नेम से और साइंटिफिक नेम से क्वेश्चन आता है। तो पाइला तो एप्पल स्नेल हो जाएगा, ठीक है, पीला एप्पल, पीला एप्पल याद रखो। पिंकटाडा, पिंकटाडा पर्ल ऑयस्टर है, पर्ल जो है पिंक कलर के डब्बे में बंद है, पर्ल जो है पिंक कलर के डब्बे में बंद है, ऐसे याद रखो। सीपिया, ठीक है, सीपिया, cuttlefish, Loligo, Loligo squid, squid, Loligo, कुछ फनी बना करके आपको याद करना होगा लॉलीगो और स्क्विड को। फिर है ऑक्टोपस, ऑक्टोपस भाई डेविल की तरह लगता है तो डेविल फिश हो गया। ओके, तो इन सबसे ज्यादा आपको क्वेश्चन आता है, कटल फिश से आता है, फिर ऑक्टोपस से आता है, या फिर मोलस्का के कुछ एग्जाम्पल दे देंगे और बोलेगा कि इसमें से कौन सा ऐसा है जो मोलस्का का एग्जाम्पल नहीं है, ऐसे क्वेश्चन आता है।
फिर है अकाइनोडर्माटा। अकाइनोडर्माटा से क्या क्वेश्चन आता है? अकाइनोडर्माटा के पास ना एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं होता है, अलग से मतलब एक्सक्रीटरी ऑर्गन नहीं है, इसके पास वाटर वस्कुलर सिस्टम है, उसी से उसी से ये सारा काम करते हैं। देखो एक्सक्रीटरी सिस्टम इज एब्सेंट, ये इंपॉर्टेंट खास बात है इसके पास। और इसके पास क्या खास बात है कि जो एडल्ट होते हैं, एडल्ट जो होते हैं, आप स्टार फिश को देखो वो कैसे है, रेडियल सिमेट्री है ना पिज्जा की तरह, एडल्ट रेडियल सिमेट्री होते हैं, लेकिन जो लार्वा होते हैं इनके लार्वा ऐसे बाइलेटरल सिमेट्रिकल होंगे, ठीक है, दिस इज इंपॉर्टेंट. और क्या खास बात है इनके पास, डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है, ये सब तो पहले से चला आ रहा है, सेक्स से सेपरेटेड है, ओके, और कोई खास बात नहीं है। अब इनका जो एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल से बहुत क्वेश्चन आता है। एस्टेरियास स्टारफिश, एस्टेरियास का मतलब ही होता है क्या, एस्ट्रोलॉजी से याद रखो स्टार, एस्ट्रोलॉजी में हम क्या पढ़ते हैं स्टार्स के बारे में, एस्टेरियास स्टारफिश। फिर अकाइनस, नस में यू है और अर्चिन, नस में यू है और सी अर्चिन, ओके। फिर है एंटेडॉन, डॉन कौन है, डॉन कौन है, lily flower is don. Lily flower प्यारी सी लगती है लेकिन वो डॉन है, एंटेडॉन है, ओके। या फिर याद रखो लिली फ्लावर के ऊपर एंट चल रही है, लिली फ्लावर के ऊपर एंट चल रही है। कुकुम्बर से सी कुकुम्बर, कुकुमेरिया कुकुम्बर। फिर ऑफियूरा, ऑफियूरा से ब्रिटल स्टार, ये कैसी स्टार है ऑफियूरा, ऑफ हो गई है ये स्टार, ब्रिटल है, ठीक है, ऑफ हो गई है, बंद हो गई है, लाइट वाइट नहीं देती, ऑफियूरा। फिर है हमारा हेमिकोडाटा, हेमिकोडाटा ये भाई साहब क्या करते हैं, सिर्फ मिट्टी खाते हैं। इसको पहले कॉर्डेट्स में रखा गया, फिर इनको निकाल दिया गया, निकलो यहाँ से, ठीक है, फिर इनको निकाल दिया गया, इनको हेमिकॉर्डाटा एक अलग फाइलम में रखा गया और ये समुद्र के अंदर जाके सिर्फ मिट्टियां खाने का काम करते हैं। Hemichordata have rudimentary structure in collar region, जिसको हम स्टोमोकॉर्ड बोलते हैं, जो कि सिमिलर है नोटोकॉर्ड के। नोटोकॉर्ड है नहीं इनके पास, पहले हमें लगा कि वो नोटोकॉर्ड ही है तो नोटोकॉर्ड में रख दिया था, फिर इनको देखा अरे नोटोकॉर्ड नहीं है, स्टोमोकॉर्ड है, कुछ अलग टाइप का है, ठीक है। कहाँ पे होता है स्टोमोकॉर्ड? कॉलर रीजन के पास होता है स्टोमोकॉर्ड, नोटोकॉर्ड की तरह लगता है। और खास बात क्या है कि इनके पास प्रोबस्किस ग्लैंड होता है, ठीक है, प्रोबोस्किस होता है। और ये प्रोबोस्किस किसमें हेल्प करता है? एक्सक्रीशन में हेल्प करता है। ये प्रोबोस्किस किसमें हेल्प कर रहा है? एक्सक्रीशन में हेल्प कर रहा है, ठीक है। पानी के अंदर पाया जाता है तो रेस्पिरेशन गिल्स के थ्रू होगा। बॉडी डिवाइड होती है प्रोबोस्किस कॉलर एंड ट्रंक में, प्रोबोस्किस कॉलर एंड ट्रंक में, ठीक है। सर्कुलेटरी सिस्टम देखो फिर से ओपन करवा लिया, क्या है भाई, आर्थ्रोपॉड्स ने ओपन करा लिया, इन्होंने ओपन करा लिया, क्या दिक्कत क्या थी, ठीक है। सर्कुलेटरी सिस्टम फिर से ओपन करा लिया। और इसका एग्जाम्पल क्या है? बेलेनोग्लॉसस और सेकोग्लॉसस, दो ही एग्जाम्पल है ग्लॉसस ग्लॉसस वाले, फिर भी याद नहीं होता तो याद रखो हेमिकॉर्डाटा, हेमा का बलम, बलम सक करता है उस पर, ठीक है, बेलेनोग्लॉसस और सेकोग्लॉसस, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं कॉर्डेट्स में। कॉर्डेट्स में आई होप कि अभी तक की चीज़ें बहुत हद तक आपको याद हो गई होंगी, नहीं याद हुई है तो लास्ट में एक बार रिवाइज करेंगे, पूरा याद हो जाएगा। फाइलम कॉर्डाटा की बात करते हैं, ऐसा फाइलम जिसके पास नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है। नोटोकॉर्ड कहाँ पे है? डॉर्सल, डॉर्सल साइड में। अब ये डायग्राम आता है, ये डायग्राम आ जाता है लेबलिंग के लिए कि नोटोकॉर्ड कहाँ प्रेजेंट है, नर्व कॉर्ड कहाँ प्रेजेंट है। तो याद रखना नर्व कॉर्ड बाहर साइड प्रेजेंट है, ठीक है। और यही नर्व कॉर्ड किस में कन्वर्ट होगा बेटा? स्पाइनल कॉर्ड बनेगा, स्पाइनल कॉर्ड बनेगा। और ये नोटोकॉर्ड क्या बनेगा? वर्टिब्रल कॉलम बनेगा, किसमें? हम में, ठीक है, वर्टिब्रेट्स में बनेगा। नोटोकॉर्ड अंदर रहता है, कैसे याद रखोगे? देखो बड़ा नटखट है ये कृष्ण कन्हैया, कृष्ण कन्हैया बहुत नटखट है, अंदर रखते हैं इसको, तो नोटोकॉर्ड इज नटखट, तो इसको अंदर रखे हैं, ठीक है, बाहर नहीं रखे। Hollow nerve cord, paired pharyngeal gill slits, देखो गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं, पेयर्ड फेरिंजल। अब बोलोगे कि हमें कहाँ है गिल स्लिट्स? एम्ब्रायोकल स्टेज जो होती है ना, उसमें गिल स्लिट्स पाए जाते हैं इनमें, कॉर्डेट्स में। Post anal part, okay, pre anal part नहीं है, पोस्ट एनल पार्ट है, तो इस तरह का आपको उल्टा सीधा दे देगा, नोटोकॉर्ड की जगह नर्व कॉर्ड लिख देगा, पोस्ट एनल की जगह प्री एनल पार्ट लिख देगा, ये ध्यान रखना है। Okay, now difference between, this is very important. Chordate के पास नोटोकॉर्ड है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, और ये सभी क्या हैं? डॉर्सल हैं, डॉर्सल हैं, हॉलो हैं और सिंगल हैं। फेरिन्स है जिनमें गिल स्लिट्स लगा हुआ है, हार्ट वेंट्रल है, आगे साइड होगा, पोस्ट एनल पार्ट है, इसका सब उल्टा किसमें होगा? नॉन कॉर्डेट्स में। ओके, नॉन कॉर्डेट्स में हार्ट भी पीछे होता है, डॉर्सल होता है। ओके, जैसे कॉकरोच में बहुत सारे थर्टीन चैम्बर। नाउ अब यहाँ से क्वेश्चन आता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन आता है। क्या क्वेश्चन आएगा? लिखा होगा कि Chordata is divided into Urochordata, Tunicata and Cephalochordata, या यूरोकॉर्डाटा, ट्यूनिकाटा एंड वर्टिब्रेटा। लेकिन याद रखना है कि यूरोकॉर्डाटा को ही हम ट्यूनिकाटा बोलते हैं, दोनों अलग अलग नहीं है। यूरोकॉर्डाटा, सिफेलोकॉर्डाटा और वर्टिब्रेटा, ठीक है, तीन पार्ट में डिवाइडेड होते हैं। अब यूरोकॉर्डेटा और जो सिफेलोकॉर्डेटा है ना, इनको हम प्रोटोकॉर्डेट बोलते हैं और वर्टिब्रेट को वर्टिब्रेट बोलते हैं। और यूरोकॉर्डाटा जो होता है सबसे पहले बना यूरोकॉर्डेट, सबसे पहले, तो जो सबसे पहले बनेगा वो गरीब होगा। तो यूरोकॉर्डेट के पास नोटोकॉर्ड सिर्फ लार्वल स्टेज में होता है, और वो भी सिर्फ टेल में, लार्वल टेल में होता है। यूरोकॉर्डाटा में नोटोकॉर्ड सिर्फ और सिर्फ लार्वल टेल में होता है। सिफेलोकॉर्डाटा में कहाँ पे होता है? हेड से लेके टेल तक। सिफेलो का मतलब ही होता है, सिफेलो का मतलब क्या होता है? हेड।
सिफेलो, ठीक है, सिफेलो का मतलब ही होता है हेड। ओके, तो सिफेलोकॉर्डाटा में याद रखना हेड से लेके टेल तक, यूरोकॉर्डाटा में सिर्फ लास्ट में टेल में होता है। ओके, एंड, एंड जो आपके वर्टिब्रे, वर्टिब्रेट्स होते हैं उनमें नोटोकॉर्ड आपका पूरा, पूरा ये जो है the notochord is present during the embryonic period, और ये नोटोकॉर्ड रिप्लेस हो जाता है किसमें, वर्टिब्रल कॉलम में। लेकिन यूरोकॉर्डाटा सिफेलोकॉर्डाटा में क्या होता है, नोटोकॉर्ड ही प्रेजेंट होता है थ्रू आउट देयर लाइफ, वो चेंज नहीं होता वर्टिब्रल कॉलम में, इसीलिए वो वर्टिब्राटा में नहीं आते हैं। आपको याद रखना इसका एग्जाम्पल यूरोकॉर्डाटा का एस्कीडिया सल्पा, ठीक है, सल्पा, सलमा और एस्कीडिया ऐसा लग रहा है। यूरोप, यूरोप जाएँगे कौन, आसिक, आसिक सल्पा, ठीक है, यूरोप जाएँगे, यूरोकॉर्डाटा से याद रखना, आसिक सल्पा यूरोप भाग जाएँगे। सिफेलोकॉर्डाटा का एग्जाम्पल हो गया ब्रांचियोस्टोमाटा। तो ब्रेन का जो न्यूरॉन्स होता है वो कैसा होता है, ब्रांच लाइक होता है ना, तो ब्रांचियोस्टोमा ये इसका एग्जाम्पल हो गया। नाउ वर्टिब्रल कॉलम इनके पास होता है, तो इसीलिए इनको क्या बोलते हैं, वर्टिब्रेट्स बोलते हैं। अब यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है assertion reason. Okay, assertion reason, all vertebrates are chordate but all chordates are not vertebrates, ये दे देगा, ये क्वेश्चन में दे दिया। उसके बाद रीजन में क्या दे देगा, the chordate is replaced by cartilaginous vertebral column, तो दोनों सही है और रीजन भी करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो यहाँ से आपका क्या बन गया, assertion reason. Okay, assertion reason question बन जाता है। या फिर आपसे पूछेगा which, uh, which is true, all vertebrates are chordate but all chordates are not vertebrates, फिर उल्टा दे देगा, दूसरा स्टेटमेंट होगा all chordates are vertebrates but all vertebrates are not chordates, इस तरह से क्वेश्चन घुमा करके आपको दे देगा। ना ये अगर आप समझ जाते हैं ये टेबल तो आगे बहुत समझना इजी हो जाता है, लेकिन यही टेबल बच्चों को समझ में नहीं आती है, लेकिन आज समझेंगे मजेदार तरीके से। देखो वर्टिब्राटा, वर्टिब्राटा ना डिवाइड होता है अगेन, अगेन दो पार्ट में, ठीक है। इसका डिवीजन है एग्नाथा और ग्नैथोस्टोमाटा। एग्नाथा वो है जो कि थोथा है, थोथा समझ लो जिसका जबड़ा नहीं है, ओके, जबड़ा नहीं है, दांत नहीं है। जो जैसे बूढ़े हो जाते हैं, दादा दादी जो बूढ़े रहते हैं, तो वो कैसे उन दांत नहीं रहते, हाँ यूँ ऐसा जबड़ा बिल्कुल घिस जाता है तो कैसा हो जाता है मुँह ऐसे, है ना, और बेटा बताओ ऐसा हो जाता है ना मुँह, हाँ। तो इनके पास जॉ नहीं है और ये जो है इनके पास जॉ है, ठीक है। तो दो तरह के हैं, जिनके पास जॉ नहीं उनको बिरादरी से निकाल दिया, हटाओ तुम्हारे पास जॉ तक नहीं है, हटा दिया। और दूसरे हैं जिनके पास जॉ है।
तो जिनके पास जॉ नहीं है, जो बूढ़े हो गए, इनको भेज दिया किसमें, ओल्ड एज हाउस में भेज दिया, जाओ तुम्हारे पास जबड़ा भी नहीं है, कुछ नहीं है, हाँ। तो ये क्या करते हैं, ये कैसे फिर खाते हैं, कैसे फीड करते हैं, ये पैरासिटिक होते हैं, ये दूसरी मछली के ऊपर आके बस चूसने का काम करते हैं, ठीक है। और इसका क्लास क्या होगा, साइक्लोस्टोमाटा। साइक्लोस्टोमाटा से याद रखना, इसका जो मुंह है ना वो साइकिल के पहिए की तरह गोल गोल सकिंग माउथ होता है, साइक्लोस्टोमाटा। फिर ग्नैथोस्टोमाटा, ग्नैथोस्टोमाटा जो है इनके पास जॉ है, इसमें दो क्लासेस आ जाते हैं, मछलियों के और टेट्रापोडा। मछलियों को अलग क्यों किया, क्योंकि इनके पास पैर नहीं है, चार पैर नहीं है, इनके पास क्या है, फिन्स है, तो मछलियों को बिरादरी से अलग किया। और टेट्रापोडा में कौन आ गए, जिनके पास हाथ पैर हैं, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स और मैमल्स। और मछलियों को अलग कर दिया। अब मछलियों में कौन आ गए, कॉन्ड्रीसाइटिस और ऑस्टिसाइटिस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये समझ में आ गया। साइक्लोस्टोमाटा जो होते हैं ना, ये पैरासाइट्स हैं। क्यों? क्योंकि इनके पास जबड़ा नहीं है, कुछ नहीं है, तो अब इनको मजबूरी हो गई है कि ये किसी दूसरी मछली के ऊपर जाकर के यहाँ पे बैठ जाएंगे दूसरी मछली के ऊपर, और बस उसका खून चूसेंगे, ठीक है। ये दूसरी मछली के ऊपर आकर ये इसका खून चूसेंगे। और इनके पास six to fifteen pair of gill slits होते हैं, ये देख रहे हो, इधर सिक्स उधर six, six to fifteen pairs of gill slits होते हैं, गिल स्लिट्स होते हैं। और इनके पास सर्कुलर माउथ होता है साइक्लोस्टोमाटा के पास। और क्या खास बात आपको याद रखनी है कि आ, हाँ, ये मरीन होते हैं, ये समुद्र में पाए जाते हैं, लेकिन जब इनको बच्चे पैदा करने होते हैं ना तो ये चले जाते हैं कहाँ, फ्रेश वाटर में। बहुत दुख भरी कहानी है इनकी। एक तो ये थोथे हैं, एक तो ये थोथे हैं, ऊपर से इनको कहाँ जाना पड़ता है, फ्रेश वाटर में जाते हैं बच्चे पैदा करने के लिए। बच्चे पैदा करते हैं और वहीं पे फिर वो मर जाते हैं। After spawning within few days they die. मतलब ऐसे माँ बाप के बच्चे पैदा करने के बाद ये डेथ हो जाती है इनकी, ठीक है। फ्रेश वाटर में क्यों जाते होंगे, ताकि इनके बच्चे ग्रो कर सकें, वहां पे उनको फूड अच्छा मिल सके, ठीक है। देयर लार्वा आफ्टर मेटामॉर्फोसिस, और लार्वा की भी वही कहानी होती है, लार्वा फिर बड़ा होता है, वो ओशियन में चला जाता है, और जब उसको बच्चे पैदा करने होते हैं फिर वो जाएगा, फिर वो मारा जाएगा। तो बहुत दुख भरी कहानी है साइक्लोस्टोमाटा की। इसका एग्जाम्पल क्या है, लैम्प्रे। ये भगवान से प्रे कर रहा है कि भाई मार ही डालो, ऐसी जिंदगी देने से अच्छा है ना। पेट्रोमाइजोन, हम्म, मुझे पैरासाइटिक बना दिया है, ऐसी जिंदगी देने से अच्छा मैं प्रे करता हूँ मुझे मार डालो। फिर माइक्सिन, हैगफिश, ओके, हैगफिश याद रखो, किसी तरह कोई फनी ट्रिक बना लो, नाम फनी है ही। <laughs> फिर कॉन्ड्रीसाइटिस, कॉन्ड्रीसाइटिस आ गया। कॉन्ड्रीसाइटिस में आपको क्या याद रखना है कि अब पहले मुंह ही नहीं दिया था भगवान ने, अब इतना मजबूत जबड़ा दे दिया इसको, देखो मुंह को पकड़ के तुम स्विम कर लोगे एक जगह से दूसरी जगह, इतना मजबूत जबड़ा दे दिया इसका। ओके, तो इसका मुंह जो है काफी मजबूत है और notochord is persistent throughout the life, ये ठीक है। स्पेशल चीज आपको क्या याद रखनी है कि इनके पास जो गिल स्लिट्स हैं उनमें ओपरक्यूलम नहीं है। गिल स्लिट्स में ओपरक्यूलम नहीं, ओपरक्यूलम क्या होता है, गिल स्लिट्स के ऊपर जो कवरिंग होती है ना गिल्स के ऊपर, गिल्स इनके खुले हैं उनके ऊपर ओपरक्यूलम नहीं है। Placoid scale, tough placoid scale, इस तरह का ना, ऐसा इस टाइप का प्लेकॉइड स्केल होता है। और इनका जो टीथ है वो भी प्लेकॉइड स्केल में मॉडिफाइड हो गया है, काफी जबड़ा एकदम कड़ा है, ठीक है। अब क्या है, भगवान ने बहुत पावरफुल जॉज दे दी है। नाउ इनकी भी एक दुख भरी कहानी है कि इनको कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस बेचारों को स्विम करना पड़ता है। जहां इन्होंने स्विम करना रोका ये पानी में नीचे डूब जाते हैं। क्यों? क्योंकि इनके पास एयर ब्लैडर नहीं है, ठीक है। तो किस मामले में ये गरीब हैं, जबड़ा तो दे दिया इनको मजबूत, लेकिन इनको क्या नहीं दिया, ऑपरक्यूलम एंड एयर ब्लैडर नहीं दिया, ठीक है। जबड़ा तो दे दिया लेकिन ऑपरक्यूलम और एयर ब्लैडर इनके पास नहीं है। तो यहां से आपका बनता है एसर्शन रीजन। क्या बनता है कि कॉन्ड्रिसाइटिस को लगातार लगातार स्विम करना पड़ता है, reason due to absence of air bladder, सही है ना, ठीक है। Due to absence of air bladder they have to swim swim constantly to avoid sink sinking. तो जहां भी ड्यू टू लगा है, थस लगा है, इफ लगा है, तो वहां पे आपका एसर्शन रीजन बनता है। यहाँ बन गया एसर्शन रीजन, ओके। फिर ऊपर वाले में बन सकता है कि वो पैरासिटिक होते हैं क्योंकि उनका जो माउथ है वो कैसा है, सकिंग है, जॉज नहीं है उनके पास। फिर आपका इसमें एग्जाम्पल आ जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल में आपको याद रखना है किसके पास इलेक्ट्रिक ऑर्गन है। इलेक्ट्रिक ऑर्गन है टॉर्पेडो के पास। तो कैसे याद रखोगे, देखो तार जिसके पास है, तार जिसके पास है उसके पास इलेक्ट्रिक ऑर्गन है। तार, तौर, तार, तार जिसके पास है उसके पास इलेक्ट्रिक ऑर्गन है, तार में इलेक्ट्रिसिटी होती है। पॉइजन स्टिंग इसको बोलेंगे ट्राइगॉन। अगर आपने किया ट्राई पॉइजन तो यू आर गॉन, अगर किया ट्राई पॉइजन तो यू आर गॉन। तो पॉइजन स्टिंग का ट्राइगॉन, तारपेडो, इलेक्ट्रिक ऑर्गन, याद रहेगा। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट भी है, ओके। अब इसके बाद स्कॉलीडॉन, डॉग फिश। डॉग क्या है, डॉन है। डॉग क्या है, डॉन है भाई मोहल्ले का, ठीक है। फिर प्रिस्टिस सॉफिस, प्रिस्टिस मतलब जो पुजारी है, प्रिस्ट है, वो देख रहा है सबको, वो देख रहा है सबके गुनाहों को, ठीक है, सॉफिस।
फिर आपका ट्राइगॉन से क्वेश्चन आता है, ये तीनों से क्वेश्चन बहुत बनता है, टॉर्पेडो, ट्राइगॉन और आपका प्रिस्टिस, ठीक है। फिर आ गया ऑस्टिकाइटिस। ऑस्टिकाइटिस के पास खास बात क्या है कि इसके पास ओ से ऑस्टिकाइटिस और ओ से ऑपरक्यूलम है और एयर ब्लैडर भी है। भगवान ने बोला भाई थक जाते होगे लगातार स्विम करते करते, एयर ब्लैडर ले लो, ठीक है, एयर ब्लैडर ले लो। तो इनके पास सब कुछ है। They are mostly oviparous. Now example में आपको याद रखना है, सबसे ज़्यादा पूछा जाएगा कि फ्रेश वाटर फिश कौन सा है, मरीन फिश कौन सा है। फ्रेश वाटर और marine fish. Fresh water fish वो होगा जो घर में ज़्यादातर आता है, जो मछलियाँ खाते होंगे जानते होंगे, रोहू, कतला, मांगूर, ये सब घर में बहुत आता है, ठीक है, कांटे बहुत होते हैं इनमें। और जो मरीन फिश होते हैं, मरीन में कौन आएगा, हिप्पोकैम्पस। आपको हिप्पोकैम्पस मिलता है क्या बाजार में? नहीं मिलता ना हिप्पोकैम्पस। हिप्पोकैम्पस एक ब्रेन में भी स्ट्रक्चर होती है हिप्पोकैम्पस, ओके। ये सी हॉर्स जिसको बोलते हैं। मरीन में फ्लाइंग फिश आपको मरीन में ही मिलेगा, यहाँ तो फ्रेश वाटर में तो मिलेगा नहीं। एक्वे एक्वेरियम में कौन कौन होते हैं, फाइटिंग फिश होती हैं, एंजल फिश होती हैं, ठीक है। जहाँ एंजल होगी वहाँ फाइट होगा ही, एंजल जहाँ होगी वहाँ फाइट होगा ही, और एंजल कहाँ है, एक्वेरियम में है, ठीक। फिर आ गया एम्फीबिया, इसके बारे में तो बहुत कुछ जानते हो, ये दोनों जगह पाया जाता है। फ्रॉग के बारे में पढ़ चुके हो तो ज़्यादा हम नहीं जाएंगे इसमें। ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट है cloaca, common opening for potty, सुसु, स्पर्म, सबके लिए कॉमन ओपनिंग है ना। टिम्पेनम होता है, टिम्पेनम होता है स्मॉल ओपनिंग ईयर के जगह पे। नीचे इनका, इनके पास भी नीचे वाला दांत नहीं होता है, इसीलिए ये ऐसा होता है इनका मुंह, आगे वाला दांत होता है, नीचे वाला दांत ही नहीं होता है। जीभ जो होती है बाइलोब्ड होती है, ठीक है। और कुछ फ्रॉग ऐसे होते हैं ना, कुछ फ्रॉग ऐसे होते हैं जो अपना सेक्स चेंज कर लेते हैं। कई जगह पे कुछ ऐसे फ्रॉग के स्पीसीज हैं जो मेल से फीमेल बन जाते हैं, फीमेल से मेल बन जाते हैं जरूरत पड़ने पर। और ये हाइबरनेशन करते हैं, एस्टिवेशन करते हैं, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। कैमोफ्लॉग करते हैं, मिमिक्री करते हैं, ये सारे इनके इंपॉर्टेंट पार्ट हैं। कोल्ड ब्लडेड है, कोल्ड ब्लडेड एनिमल का मतलब ये हो गया कि ये क्या है, पोइकिलोथर्मिक है। फिशेस भी पोइकिलोथर्मिक है, इसका मतलब ये नहीं कि ये कूल बंदे हैं, इसका मतलब है कि गर्मी आते ही इनके अंदर का खून खौलने लगता है, इसीलिए ज़मीन में जाना पड़ता है। ठंडी आते ही खून जमने लगता है, तो इसीलिए इनको छुपना पड़ता है। सिर्फ ये निकलते हैं बारिश के मौसम में, ओके। ये डायग्राम आपको दे देगा सैलेमेंडर का, और आपको लगेगा कि ये छिपकली है, याद रखना सैलेमेंडर है और ये क्या है, एम्फीबिया है, ओके। और आपको क्वेश्चन आता है इक्टियोफिस से। इक्टियोफिस आपका लिम्बलेस एम्फीबिया है, ये इवोल्यूशन चैप्टर में भी इसका एग्जाम्पल दिया हुआ है, ओके। इक्टियोफिस जो है लिम्बलेस एम्फीबिया है, और ये क्या है बेटा, Rana tigrina, Rana tigrina Indian species है, ओके। और ये बहुत ज़्यादा कुछ फ्रॉग स्नेक से भी ज़्यादा जहरीले होते हैं, ओके।
फिर हाँ, और क्या क्वेश्चन बनता है कि फ्रॉग, जो ट्री फ्रॉग किसको बोलते हैं? ट्री फ्रॉग, फ्रॉग हाइला, ठीक है। तो कैसे याद रखो, आइला, हाइला, ट्री के ऊपर फ्रॉग चढ़ गया है, ठीक है, ट्री फ्रॉग। और सैलामेंडर तो सैलामेंडर ही है, इक्टियोपस, इक्टियोपिस आपका लिमलेस एम्फीबिया। फिर इनका डायग्राम दे देगा, इनका स्ट्रक्चर दे देगा और बोलेगा कि भाई नाम बताओ, ठीक है। इनका रेप्टाइल्स में इनका दे देगा आपको डायग्राम और फिर इनके नाम पूछेगा कि ये रेप्टाइल्स में है, एम्फीबिया में है, क्या है। और सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आता है कि किलॉन, किलॉन क्या है? बच्चे क्या लिख देते हैं कि वो भी क्या है, एक तरह का लिजार्ड है। किलॉन आपका टर्टल हो जाता है। कौन सा गार्डन फिश है? गार्डन फिश कैलोट्स है। तो गार्डन फिश से कैसे याद रखोगे, चलो गार्डन में घूमते हैं, कैलो कैलो चलो, चलो गार्डन में घूमते हैं, ठीक है, चलो गार्डन में घूमते हैं। और कैमेलियन, कैमेलियन ट्री लिजार्ड है। कैमेलियन जो है वो आपको ज़्यादातर ट्री में देखने को मिलती है, ट्री लिजार्ड है। और वॉल लिजार्ड किसको बोलते हैं? हेमीडैक्टिलस। हेमीडैक्टिलस जो है हाउस लिजार्ड, याद रखो। एच से हेमीडैक्टिलस और एच से याद, याद रखो हाउस की वॉल पर चलती है, जो हाउस की वॉल पर चलती है जिससे आपको सबसे ज़्यादा दिक्कत है, दैट इज हेमीडैक्टिलस। दिक्कत भी है, हाँ, गंदी लगती है डैक्टिलस। फिर आपका हो गया क्रेट को हम क्या बोलते हैं? बंजारस, ठीक है, क्रेट क्या है? बंजारस है। किलॉन और कैलोटस में कंफ्यूज मत होना, किलॉन आपका टर्टल है और कैलोटस आपका ये है गार्डन है, ठीक है। तो ऐसे भी याद रखो, गार्डन में लोटस, ओके, तो वो गार्डन लिजार्ड है। इसके बाद इसमें रेप्टाइल्स में याद रखने वाली चीज़ सिर्फ आपका ये है कि इसके बॉडी में स्केल्स पाए जाते हैं, ठीक है। और बाकी सब तो हाँ, इनमें एक है जो फोर चैम्बर्ड है, बाकी थ्री चैम्बर्ड हार्ट है। फोर चैम्बर्ड हार्ट आपका क्रोकोडाइल हो गया, बाकी और कुछ याद रखने लायक नहीं है। फिर एव्स आ गए, पक्षी आ गए। पक्षी आपके वार्म ब्लडेड होना शुरू हो गए, ठीक है, यहाँ से वार्म ब्लडेड होना शुरू हो गए। इनके पास एयर कैविटी पाई जाती है, इनका जो बोन होता है वो हॉलो होता है, इसलिए ये उड़ पाते हैं, ठीक है। न्यूमैटिक बोन जिसको बोलते हैं, एयर कैविटी पाई जाती है। और साथ में इसमें और आपको क्या याद रखना है कि हाँ, स्किन ड्राई होती है without gland except oil. Skin इनकी ऊपर वाली देखते हो ड्राई होती है ना, विदाउट ग्लैंड, चिप चिपचिपी थोड़ी होती है, लेकिन जो पूंछ वाली होती है वहां पर ऑयल ग्लैंड मिलता है, ठीक है। Oil gland at the base of tail, ये याद रखना। और इनके पास डाइजेस्टिव ट्रैक में क्या होता है, क्रॉप एंड गिजार्ड।
गिजार्ड क्योंकि दांत नहीं होते हैं तो गिजार्ड ही ना कटिंग का काम करता है। और क्रॉप फ़ूड को रखता है, क्रॉप से फ़ूड जाता है गिजार्ड में और गिजार्ड फ़ूड को चर्निंग का काम करता है। ठीक है, अब इससे क्वेश्चन आपको वही एग्जाम्पल से आ सकता है, ऐसे आता नहीं है। हाँ, ये क्वेश्चन आया हुआ है कि बैट का साइंटिफिक नेम क्या है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है, मतलब डायग्राम दे दिया और पूछ लिया कि कौन क्या है। ठीक है, तो मैमेलिया में खास बात क्या है कि इनके पास मेमोरी ग्लैंड है, इनके पास मेमोरी ग्लैंड है। ओके, एंड आपको क्वेश्चन आ जाएगा मैक्रोपस इज मैमल। ठीक है, तो पहले पता तो होना चाहिए कि मैक्रोपस मैमल है कि नहीं है, एग्जाम्पल मैक्रोपस मैमल का है कि नहीं, ये स्टेटमेंट सही है। दूसरा reason, they have mammary gland, सही है रीजन। ओके, तो ये आपको पता होना चाहिए। Mammary gland milk producing gland को बोलते हैं। नाउ <clears throat> और क्या आपको याद रखना है इसमें, और क्या याद रखना है कि इनका फोर चैम्बर हार्ट होता है, बर्ड्स का भी फोर चैम्बर हार्ट होता है। एंड फर्टिलाइजेशन इनका, ये जनरली वीवी पैरस होते हैं, लेकिन कुछ जो हैं ओवी पैरस होते हैं। कौन है आपका ओवी पैरस का एग्जाम्पल कौन दिया हुआ है, प्लेटिपस, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मैमल्स वीवी पैरस होते हैं, ओवी पैरस में एग्जाम्पल क्या है, प्लेटिपस। ये पीछे रह गया बेचारा, पता नहीं क्यों। ठीक है, अब आपको मैक्रोपस किसको बोल रहे हैं, कंगारू को। मैक्रोपस किसको बोल रहे हैं, कंगारू को बोल रहे हैं। टेरोपस, टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स को बोल रहे हैं। मैक्रोपस से ज़्यादा क्वेश्चन आता है आपका, क्वेश्चन आता है फिर इससे आ जाता है, डॉल्फिन से आता है, डेल्फिनस, तो डेल्फिन और डॉल्फिन एक जैसा नाम है। मैक्रोपस बस आपको याद रखना होगा, कंगारू, मैक्रोपस कंगारू। ओके, फिर आपका Balaenoptera blue whale, blue whale Balaenoptera. Okay, कुछ नाम तो ऐसे दस बार बोलोगे ना तो याद हो जाएगा, Balaenoptera, blue whale, Macropus, kangaroo, तो दस बार बोलोगे याद हो जाएगा। ठीक है, हर चीज़ के लिए ट्रिक सही नहीं है। नाउ अब इस चैप्टर को देखो, पढ़ने की सबसे अच्छी ट्रिक आपको एनसीईआरटी ने खुद बताई है कि सारा फाइलम पहले याद कर लो। एक पार्टी में आप गए, आपने पूड़ी फाड़ा, आपने नूडल्स खाई, आपने, ठीक है, ये सारी चीज़ें खा ली, नूडल्स खाई अच्छे से, और फिर आपने चाय वगैरह पी। किसमें पी चाय, प्लेट में पी चाय। उसके बाद, उसके बाद ठीक है, जो आपका दोस्त था, दोस्त था आशीष और एनी आपकी फ्रेंड, ठीक है, और ठीक है, इनको आपने मारा, आर्थ्रोपोडा, इनको आपने पूरा पीटा, ओके, मारा, खूब मारा, पीटा इनको, और फिर इतना ड्रामा करके, डरमाटा करके, इतना ड्रामा करके कार निकाली और फिर सारा अपना डाटा लेकर के घर चले गए। ओके, तो ये कहानी हो गई आपको याद करने की।
एक पार्टी में गए, वहाँ आपने पूड़ी फाड़ा, बहुत बड़ी पूड़ी थी, उसको फाड़ा, ठीक है। फिर आपने क्या किया, नूडल्स खाए। फिर आपने टी पिया, टी पिया, किसमें पिया, प्लेट में दे दिया, तो आपको गुस्सा आ गया, गुस्सा आ गया। गुस्सा आने के बाद आपने क्या किया, जो आप जिस शादी में गए थे ना, आपका जो दोस्त था आशीष, ठीक है, आशीष, और अब आपकी फ्रेंड थी एनी, इन दोनों की मैरिज हो रही थी, इन दोनों को आपने क्या किया, पीटा, मारा, फिर उसके बाद इतना ड्रामा किया, उसके बाद कार उठाई और फिर आप चले गए। ओके, ये हो गया। अब सबसे पहले देखो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, उसके बाद दो टिश्यू ऑर्गेनाइजेशन, फिर ऑर्गन, ऑर्गन में आ गए, उसके बाद सभी के सभी ऑर्गन सिस्टम हो गए। तो याद हो गया, सबसे पहला वाला सेलुलर, दो टिश्यू वाले, फिर ऑर्गन, फिर ऑर्गन सिस्टम वाले। फिर पॉरीफेरा में कोई सिमेट्री नहीं है, उसके बाद दो में रेडियल सिमेट्री है, टिश्यू वाले में रेडियल सिमेट्री है, फिर उसके बाद सब में बाईलेटरल सिमेट्री है, सब में क्या है, बाईलेटरल सिमेट्री आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, ओके। एकाइनोडर्माटा में एक्सेप्शन हो जाता है। एकाइनोडर्माटा में क्या हो जाता है कि जो बच्चा है, बच्चे में क्या हो जाएगा आपका, एकाइनोडर्माटा में जो लार्वल स्टेज है बाइलेटरल और जो एडल्ट है वो रेडियल हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपका आ जाता है सीलम में। सीलम में पहले तो प्लेटीहेलमिन्थस तक है ही नहीं, स्यूडो पे ट्रेडमार्क लगा हुआ है एस्केलमिन्थस का, उसके बाद जितने हैं वो सीलोमेट्स हैं। फिर आपको याद रखना है कि सेगमेंटेशन, सेगमेंटेशन सिर्फ किसमें है, एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, कॉर्डाटा, बाकी सब में एब्सेंट, ठीक। मोलस्का में भी नहीं होगा, एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, कॉर्डाटा, ये याद रखना है। फिर डाइजेस्टिव सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम जिसके पास सेल है उसके पास तो होगा ही नहीं। शुरुआत के तीन के पास इनकम्प्लीट है, एक के पास हाइपोस्टोम है, एक के पास क्या है एनस, और वो दोनों एक ही है, और फिर क्या है सबके पास डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है। सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो स्टार्टिंग के एस्केलमिन्थस तक, भाई एस्केलमिन्थस तक अभी डाइजेस्टिव सिस्टम आया है, सर्कुलेटरी ठीक है, अभी डाइजेस्टिव सिस्टम अभी जस्ट एस्केलमिन्थस को मिला था, तो सर्कुलेटरी थोड़ी मिल जाएगा, सर्कुलेटरी अभी इसके पास नहीं है। नीचे जितने हैं सबके पास सर्कुलेटरी सिस्टम है, ओके। याद रखना है आर्थ्रोपोडा के पास सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा हो गया था बच्चे, सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन हो गया था, ठीक है। एनालिडा के पास कैसा था, क्लोज था, क्लोज था, लेकिन आर्थ्रोपोडा ने बोला नहीं मुझे ओपन वाला चाहिए। फिर हेमिकॉर्डाटा ने क्या बोला, नहीं मुझे ओपन वाला चाहिए, ओके। तो जो एक्सेप्शन होगा आप इसी में लिख लेंगे। रेस्पिरेटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम आपका इस कहाँ तक एब्सेंट होगा, यहाँ तक एब्सेंट होगा। देख रहे हो, अगर आप लाइन से याद करते हो तो चीजें कितनी स्मूथ जा रही है। डाइजेस्टिव सिस्टम यहाँ तक, उसके एक नीचे फाइलम तक आपका सर्कुलेटरी सिस्टम एब्सेंट था और उसके एक नीचे फाइलम तक रेस्पिरेटरी सिस्टम, मतलब सिस्टम धीरे धीरे ऐड हो रहे हैं। सिस्टम सबसे पहले डाइजेस्टिव सिस्टम प्लेटी हेलमेंथस में आधा अधूरा आया, सर्कुलेटरी सिस्टम एनालिडा में आया, ठीक है, और फिर रेस्पिरेटरी सिस्टम सीधे कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, सीधे कहाँ से आपका स्टार्ट हो रहा है, आर्थ्रोपोडा से। ओके, और जब एक बार आ गया तो सब में आ गया। ओके, डिस्टिंक्टिव फीचर आपका दिया हुआ है पॉरीफेरा के पास क्या है आपके पास, कौन सा अलग से फीचर प्रेजेंट था। ओके, कोइनोसाइट्स, नीडोब्लास्ट, किसी के पास कॉम्प्लेट्स है, ये सब आपको याद रखना है। तो इस पूरे चैप्टर में अगर आप ये टेबल अच्छे से पढ़ लेते हैं, ये टेबल अच्छे से पढ़ लेते हैं, सारे एग्जाम्पल्स याद कर लेते हैं, फाइलम को लाइन से याद कर ले, लेते हैं और सबके एग्जाम्पल्स याद कर लेते हैं, सिर्फ एनसीईआरटी में जो दिए हैं वही, और सबका scientific and common name, scientific and common name, तो आपका रिवीजन अच्छे से हो जाता है। फिर इससे कोई भी क्वेश्चन आएगा आपको बन जाएगा। हाँ, और डायग्राम, डायग्राम, ठीक है, डायग्राम आपको याद होने चाहिए, उसकी लेबलिंग। ओके, तो ये चैप्टर आपका खत्म होता है। अगर किसी को भी डर लगता होगा ना इस चैप्टर से, तो अब नहीं लगेगा इस चैप्टर से डर। ओके बच्चों, ओके, ऐसे तो अगर क्लास होती है तो मैं बहुत हंसा के ये चैप्टर पढ़ाती हूँ, लेकिन जब कोई बच्चा नहीं हो और सिर्फ रिकॉर्डिंग करनी हो तो फिर वो अंदर से हंसी नहीं आती ना, बच्चे रहते हैं तो फिर मज़ा आता है पढ़ाने में, है ना। चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। नेक्स्ट कौन सा चैप्टर पढ़ना है ये ज़रूर बताइएगा, और इसको करने के बाद टेलीग्राम में मैं क्वेश्चंस डाल दूंगी इसके 50 एम सी क्यूज़, वो भी पूरे एन सी ई आर टी बेस्ड, वो आप सॉल्व कर लीजिएगा। एंड जैसे ही सॉल्व कर लेंगे, मैं आपको गारंटी देती हूँ कि अगर 100 में सॉल्व ये पढ़ने के बाद आप एम सी क्यू सॉल्व करने के बाद फिर जब आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो 100 क्वेश्चन में से 95 क्वेश्चन आपको बन जाएंगे। Okay, so best of luck for your exam. Tata, bye bye.